हे नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही यूट्यूब चैनल passport helpline में, जहाँ पे आपको passport application, documentation, police verification के साथ साथ अलग अलग कंट्रीज में जॉब और वीज़ा के बारे में प्रॉपर रूप से जानकारी दी जाती है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं माइनर passport के बारे में, जिसको लेकर दोस्तों मुझे बहुत सारे इंक्वायरी आ रहे थे, बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे थे, स्पेशली वैसे लोग जो कि बेसिकली माइनर हैं और वो ये जानना चाहते हैं कि अगर आप बिलो 18 ईयर के हैं, अगर आप 18 साल से कम की उम्र है आपकी, ठीक है, अगर आप लीगली अपने पेरेंट्स के गार्जियनशिप में रह रहे हैं तो आपका passport कैसे बनेगा, क्या क्या उसका प्रोसेस होता है, क्या क्या उसमें डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं और टोटल कितना टाइम लगता है, कितना पेमेंट लगता है, ऐसा लोग जानना चाहते हैं। तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो उम्र के हिसाब से दो तरह के passport बनते हैं। पहला नॉर्मल, जो कि हम सभी जो भी 18 प्लस, जो भी एडल्ट हो चुका है, जो वयस्क हो चुका है, उन लोगों का नॉर्मल passport बनता है, जो कि जिसकी वैलिडिटी 10 ईयर तक होती है, ठीक है। और जो लोग 18 प्लस के होते हैं, जो कि वयस्क हो चुके होते हैं, उनके एप्लीकेशन में सिर्फ और सिर्फ उनके बारे में ही जानकारी ली जाती है, उनसे केवल उनका ही डॉक्यूमेंट लिया जाता है। उसके अलावा उनके पेरेंट्स का, उनके गार्जियन से कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि आप नॉर्मल है, आप बालिग हो चुके हैं, आप अपना सही गलत का फैसला खुद कर सकते हैं, आप किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। आज लेकिन हम बात कर रहे हैं माइनर का, तो बेसिकली माइनर मतलब जैसा कि आप सभी जानते हैं, जो नाबालिग, मतलब कि वो अभी इस लायक नहीं हुआ है कि वो अपना सही गलत का फैसला ले सके, वो अपने लाइफ के डिसीजन खुद से ले सके। तो ऐसे में जो लोग 18 साल या फिर 18 से नीचे होते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी दो कंडीशन है। अगर आपकी उम्र 0 से 6 है और अगर 6 से 18 के बीच में है, दोनों अलग अलग क्राइटेरिया होते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं जिनका उम्र 6 साल से लेके 18 साल से बीच का है, ठीक है, जो कि एक अपर माइनर माना जाता है कि बहुत जल्दी है जो वो वयस्क होने वाले हैं। तो इन लोगों का passport कैसे बनता है, ठीक है। तो देखिए, अगर आप माइनर हैं, अगर आप नाबालिग हैं, तो जाहिर सी बात है कि आप अपने पेरेंट्स के घर पे रह रहे होंगे, आपका जो भी एक्सपेंसेस है, आपकी जो भी जिम्मेदारी है, वो आपके पेरेंट्स उठा रहे होंगे। पेरेंट्स में या तो आपके, या आप, आपकी मदर या फिर आपके फादर, दोनों में कोई एक ही होगा जो आपका खर्चा जुटा रहा होगा। ऐसे में चूंकि आप वयस्क नहीं हैं, आप वोटर नहीं हैं, ठीक है, तो आपको लीगली एक सपोर्टिव डॉक्यूमेंट देना होता है अपने पेरेंट्स दोनों में से किसी एक का, ठीक है, या तो आप अपने मदर का लगाएं या फिर आप अपने फादर का कोई भी आईडी प्रूफ, जो कि गवर्नमेंट आईडी प्रूफ होते हैं, like Aadhaar card, voter ID card, या फिर उनका पहले से passport बना हुआ है तो उनका passport लगा दें। मतलब ये कि आपके अपने डॉक्यूमेंट के साथ साथ एड्रेस प्रूफ के तौर पे आपके पेरेंट्स का आईडी प्रूफ लगता है। आपका तो लगेगा ही, जो माइनर होगा उसका कोई ना कोई एक प्रूफ लगता है। आधार कार्ड जो कि नॉर्मल है वो सभी का बन जाता है, सभी ग्रुप का। तो आ, आधार कार्ड लगेगा। अगर आप आ, किसी स्कूल में भी पढ़ रहे हैं तो आपका स्कूल का I card लगेगा और साथ में आपके पेरेंट्स का आधार कार्ड लगेगा जिस पे उसका प्रॉपर आईडी हो। ठीक है, यहाँ पे जो एड्रेस का वेरिफिकेशन होता है वो आपके पेरेंट्स का एड्रेस का वेरिफिकेशन होता है। मतलब ये कि आपके मम्मी या फिर आपके पापा के एड्रेस पे, आधार कार्ड पे जो एड्रेस है वहाँ पे पुलिस वेरिफिकेशन होगा। कहने का मतलब दोस्तों बिल्कुल क्लियर है कि आपको सपोर्टिव डॉक्यूमेंट में अपने पेरेंट्स का आईडी प्रूफ लगाना बिल्कुल मस्ट होता है। दूसरा, अपॉइंटमेंट के दिन आपको दोनों में से किसी एक को वहाँ पे लेकर जाना होता है अपने साथ। ठीक है, आप सिंगल अकेले आप नहीं जा सकते हैं क्योंकि आप माइनर हैं, वहाँ पे आपकी कोई बात नहीं सुनी जाएगी क्योंकि आप उस लायक नहीं हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे कि अगर आप माइनर हैं तो आप अपने मदर का, अगर आप अपने मदर का आईडी लगा रहे हैं तो आपको अपने मदर को साथ में अपॉइंटमेंट सेंटर लेकर जाना होगा, या फिर अगर आप अपने फादर का आईडी प्रूफ लगा रहे हैं एज ए लीगल गार्जियनशिप तो आपको अपने अपॉइंटमेंट सेंटर, सेंटर पे अपने पिताजी को अपने साथ लेकर जाना होगा। That's it. वहाँ पे आपका भी बायोमेट्रिक लिया जाता है और आपके पेरेंट्स का भी बायोमेट्रिक लिया जाएगा। हालाँकि passport पे केवल आप ही के डिटेल्स रहेंगे, आप ही का फोटो रहेगा, लेकिन उनके रिकॉर्ड में, उनके डेटाबेस में आपके पेरेंट्स का बायोमेट्रिक भी लिया जाता है उनका अपना रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए। और गाइज यहाँ पे बात करें फीस का, तो वहाँ भी नॉर्मल फीस पंद्रह सौ रुपये ही है। यहाँ पे कोई भी अलग-अलग चार्जेस हैं वो नहीं है। लेकिन हाँ, यहाँ पे एक जो एक आप छोटा सा डिफरेंस होता है वो होता है वैलिडिटी का। ठीक है, इसको आप इस तरीके से समझे कि अगर हम जैसे कि हम लोग 18 प्लस वाले हैं तो हम लोग जिस दिन जिस दिन हम लोग का passport इशू होगा ठीक उसके 10 साल बाद हम लोग का passport जो है एक्सपायर हो जाएगा। ठीक है, तो टोटल इस तरीके से जो है एक्सपायरी ईयर काउंट होता है, 10 साल तक होता है। लेकिन जो बिलो 18 वाले होते हैं उनका जो वैलिडिटी होता है passport का वो अप टू 18 तक होता है। तो अब ये मान के चले कि कोई कोई बंदा अगर 14 साल का है, ठीक है, अगर वो passport बनवाता है अपना माइनर passport, तो उसकी जो वैलिडिटी होगी वो छः साल, छः साल की होगी, क्योंकि 14 और छः नहीं 18 होगा ना, तो चार, हाँ सॉरी, उसका चार साल का उसका वैलिडिटी होगा। वही कोई बंदा अगर 16 साल का है तो उसका passport का वैलिडिटी दो साल होगा। अगर कोई 17 साल छः महीने का है तो उसके passport की वैलिडिटी सिर्फ और सिर्फ छः महीने होगी। मतलब ये अप टू 18, जब तक आप 18 साल के नहीं हो जाते हैं तब तक आपके वो passport की वैलिडिटी होगी। जिस दिन आप जो है बालिग हो जाएंगे, आप एडल्ट हो जाएंगे, उस दिन आपका passport एक्सपायर हो जाएगा और आपको ज़रूरत होगा अपना passport रिन्यूअल करने का, री इशू करवाने का। ठीक है, तो दूसरा कंडीशन यहाँ पे आता है वैसे लोग जो कि चाइल्ड के कैटेगरी में आते हैं, छः साल से नीचे के जो भी बच्चे होते हैं वो चाइल्ड में आते हैं, वो माइनर नहीं होते हैं बेसिकली, आ, मतलब कि वो तो यार बिल्कुल बोल भी नहीं पाते हैं, चल भी नहीं पाते हैं। तो वैसे बच्चे जो किड्स होते हैं, जो चाइल्ड्स होते हैं, जिनकी उम्र छः साल से कम है, उनका passport बनाने में थोड़ा सा प्रोसेस है वो ज़्यादा लंबा है।
Sorry guys my new iPhone ठीक है ओके ठीक है सॉरी तो देखो, जो चाइल्ड होते हैं ना, जो किड्स होते हैं, उनका दोनों लीगली जो उनके पेरेंट्स होते हैं, उनका जाना वहाँ पे ज़रूरी होता है। दोनों के आईडी प्रूफ यहाँ पे लगते हैं। मदर का भी, फादर का भी और दोनों का मैरिज सर्टिफिकेट होना भी वहाँ पे ज़रूरी होता है। कोई एक सिंगल पेरेंट अपने छोटे से बच्चे को लेकर वहाँ पे passport नहीं बनवा सकता है, ये जो है गैर कानूनी है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से दोनों केसेस में जो है आपका passport बनता है, लेकिन दोनों ही केसेस में आपके पेरेंट्स का होना वहाँ पे ज़रूरी होता है। दोनों पेरेंट्स की आईडी प्रूफ बिल्कुल सही और एग्जैक्ट होना बेहद ज़रूरी होता है और वैलिडिटी में भी यहाँ पे आपको passport में डिफरेंस जो है वो देखने को मिल जाता है दोस्तों। तो कुछ इस तरीके से जो है आपका माइनर और मेजर जो एडल्ट का passport होता है वो यहाँ पे काम करता है। सो दोस्तों, आशा करता हूँ यार कि इस छोटे से वीडियो से आपका जो भी कंफ्यूजन था डॉक्यूमेंटेशन को लेकर, अपॉइंटमेंट सेंटर पे अपने पेरेंट्स को किस तरीके से साथ में ले जाना है, आ, कितना फ़ी लगेगा, आपके passport की वैलिडिटी कितनी होगी, ओवरऑल कितना प्रोसेस लंबा होगा, शॉर्ट होगा, तो इस तरीके से आप काउंट कर सकते हैं। और स्पेशली मैं उन लोगों को सलाह देना चाहूँगा जिनकी उम्र अभी 16 साल है, 17 साल है, तो अगर आपको अभी अर्जेंट नहीं है passport बनाने का तो थोड़ा सा रुक जाओ, ठीक है, एक साल दो साल रुक जाओ, ताकि आपको फुल्ली टेन ईयर के वैलिडिटी का passport मिलेगा, ताकि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम आगे जाके रिन्यूअल नहीं करवाना होगा, आगे जाके रीइशू नहीं करवाना होगा, और आप दो साल में कितना ही ट्रेवल कर लोगे। तो कुछ इस तरीके से आप जो है चीज़ों को एक तरीके से अरेंज कर सकते हैं और अपनी सुविधा के अनुसार जो है आप अपना passport बनवा सकते हैं। सो दोस्तों, अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, ताकि अगली बार जब मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। रखिए अपना बहुत सारा ख्याल, मिलते हैं जल्दी ही। जय हिंद।